सुबह का टाइम हो या फिर कहीं से आए हो, आपके पास बहुत कम टाइम है और खाना भी बनाना है और साथ में और भी काम करना है, तो आप क्या कीजिए, ये वाली सब्ज़ी ट्राई कीजिए। इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है और इतनी जल्दी बनती है, बार बार देखना भी नहीं पड़ेगा और मसाले भी नहीं भूनने पड़ेंगे और बहुत जल्दी बन जाएगी। इसके साथ जब आप सब्ज़ी बनाओ तो और अपने काम भी कर सकते हो और इसका टेस्ट इतना अच्छा आता है, इसमें ऑयल भी बहुत कम लगता है और सब्ज़ी बहुत जल्दी बन जाती है। आपने वैसे आलू मटर टमाटर की सब्ज़ी कई तरीके से बनाई होगी, एक बार ये तरीका ट्राई कीजिए, बहुत अच्छा है और बहुत जल्दी बन जाता है। ये सब्ज़ी बच्चे बड़ों सबको बहुत पसंद आएगी। नमस्ते, Neelam Kitchen Se मैं नीलम, स्वागत है आपका आपकी ही चैनल में। चलिए फिर आज की ये रेसिपी शुरू करते हैं। आलू मटर टमाटर सब्जी बनाने के लिए सबसे पहले आलूओं को छील लिया और उसमें पानी में डाल दिया और फिर ये देखिए मोटे मोटे आलू कट करना है इसके ना, बहुत छोटा छोटा आलू मत कट करिए क्योंकि इसका ना फिर आलू अच्छे से पकेगा और फिर ग्रेवी के साथ भी वो अच्छे से मिक्स हो जाएगा। ये देखिए इसको हम आराम से करते हैं क्योंकि एक एक चीज़ हम ना फ्राई करेंगे ना तलेंगे, इसको एक साथ ही बनाना है ना सारी चीज़ों को। देखिए हमने जल्दी जल्दी कट लिए, देखो काटने में भी टाइम नहीं लगा। और बस अब इसमें हम क्या करेंगे, थोड़ा सा पानी डाल के इसको धुल देंगे। ये देखिए इसको कर दिया। अब हम इसमें और भी पानी बाद में डालेंगे क्योंकि इससे ना स्टार्च वो नहीं होगा, निकलेगा तो काले भी नहीं होंगे और जल्दी से हो जाएगा। अब देखिए हमने ये प्याज भी ऐसे बड़े बड़े काट लिए हैं, आप जिस हिसाब से आपको कम ज़्यादा प्याज डालना आप डाल दीजिए, इससे ना बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और ये हमने कुछ मटर छील के रखे थे वो डाल दिए और इसका जो पानी है वो हमने निकाल दिया। अब इसमें क्या है, थोड़ा सा पानी रखना, पूरा पानी नहीं निकालना। और ये देखिए आधा चम्मच तेल डाला, आप चाहो तो इससे भी कम डाल लीजिए, आप चाहो तो इसमें घी भी यूज कर सकते हैं, जैसे एक चम्मच आप घी यूज कर लीजिए क्योंकि हमें इसमें सिर्फ जीरे का तड़का लगाना है। और बस इसमें ही आप अगर चाहो तो लहसुन अदरक भी इसमें डाल सकते हैं, बस जीरे के साथ दोनों वो रोस्ट हो जाएंगे। फिर इसी में हमने जो सब्जी हमने कट करके रखी है वो भी डाल दी। और इसमें जो पानी है ना, बस इसी पानी में हमारी सब्जी अच्छे से पक भी जाएगी और मसाले भी इसी के साथ अच्छे से हो जाएंगे मिक्स। और अभी तो हम सिर्फ क्या डालेंगे, हल्दी और नमक, तो जिससे कि ये हल्दी से कलर भी अच्छा आ जाएगा और हल्दी इससे पक जाएगी और नमक क्या होगा, ये आलू को अच्छे से गला भी देंगे और जल्दी बन जाती है। ऐसे में आलू डाल में नमक डाल दिया तो जल्दी, और ढक के इसको स्लो टू मीडियम फ्लेम में इसको पका लीजिए। अब देखिए हमारी ये आलू लगभग पक चुके हैं, तो इसमें क्या इसी टाइम पे अब हम डाल देंगे अपने मसाले। तो कौन से मसाले, बहुत कम मसाले यूज करेंगे, जैसे हमने ये धनिया ली है और लाल मिर्च पाउडर और बस गरम मसाला, और कुछ नहीं इसमें डालना। बस इन सबको अच्छे से मिला दिया। मिला मिलाने में बस सारे मसाले एक से मिल गए हैं इसमें। और इसी में अभी हल्का हल्का सा देखिए नमी है और इसी में हम क्या करेंगे, टमाटर भी ऐड कर देंगे। तो हमने दो टमाटर कट कर लिए थे, उनको हम इसमें डाल देंगे। टमाटर इसमें डाल दिए हैं काट के और बस इनको भी ऐसे ही चला दिया। और बस फिर इसमें हम क्या करेंगे, ढक के थोड़ी देर इसको नरम हो जाने देंगे टमाटर को। ये हो गए। अब हमें इसी में बस देखिए हमने कुछ अलग से नहीं भूने ना मसाले, इसमें हम क्या करेंगे, पानी डाल देंगे। पानी इसमें ज़्यादा नहीं पड़ता है इसकी ग्रेवी रहती है ना, बहुत पतली नहीं रहती, इसकी ग्रेवी बिल्कुल हल्की सी रहती है। और बस इसी में जो हमारे ये टमाटर हैं, टमाटर गल जाएंगे और जो आलू हमारे तो वैसे भी पक चुके हैं, थोड़ा सा रह गए हैं, तो वो आलू इसमें ना ग्रेवी में मिक्स हो जाएंगे हमारे हल्के से। ये देखिए हमारी ये सब्ज़ी बन चुकी है। ये देखिए इसमें ग्रेवी भी ज़्यादा नहीं है, बस इतनी ही ग्रेवी रखना, अभी थोड़ा सा थिक भी हो जाएगी ना ठंडी होने के बाद। और बस ये हमारी आलू मटर की सब्ज़ी रेडी हो चुकी है। इसको आप ना रोटी पराठा किसी के साथ भी खाइए और ये बहुत फटाफट बनती है। और इसका जो ये टेस्ट है ना, प्याज का टेस्ट अलग, आलू का और मटर का, ये इसका बहुत अच्छा टेस्ट आता है। इसको आप ज़रूर बनाइए क्योंकि आलू मट आलू मटर तो वैसे भी सबको बहुत पसंद आते हैं। नहीं तो कुछ नहीं तो मटर नहीं तो आलू बनाइए, आलू टमाटर इस तरीके से बनाइए, बहुत अलग लगेगा क्योंकि ये तो आलू तो सबको पसंद होता है ना। आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो लाइक, चैनल सब्सक्राइब नहीं की तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कीजिए, अपने परिवार, दोस्त, रिश्तेदार सबको शेयर कीजिए। और आप ना ये बताइए हम नेक्स्ट रेसिपी कौन सी ट्राई कर सकते हैं। Thank you for watching, next video मिलते हैं।